जो आपसे पहले प्रोडक्ट नहीं खरीद रहा था वो भी आपके पास आ जाएगा। ये भी देखा गया है कि मार्केट प्लेस का मतलब केवल जगह से नहीं है, लॉयल कस्टमर बनाना ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और वो कब बनते हैं? जब वो रेगुलर। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। फ्रेंड्स, एक business ओनर जब business का एस्टेब्लिशमेंट करता है ना, तो उसके मन में बहुत सारे प्रश्न होते हैं, बहुत सारी समस्याएं होती हैं, बहुत सारी शंकाएं होती हैं, बहुत सारी दुविधाएं होती हैं, और धीरे धीरे एफर्ट करके वो उन सभी शंकाओं को, दुविधाओं को, समस्याओं को पार करके business का सेटअप तैयार कर लेता है। और business के सेटअप को सुचारू रूप से चलाते चलाते वो एक समय पर आने के बाद एक बहुत सफल बिजनेसमैन बन जाता है। सफलता पर आने के बाद उसको ऐसा महसूस होता है कि मैं इस सफलता की ओर हमेशा अग्रसर रहूंगा। लेकिन कई बार जीवन में ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं जहां पर हमें ये एहसास होने लगता है कि हमारा प्रोडक्ट या हमारी सर्विसेज या हमारा business धीरे धीरे डाउनफॉल में जा रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे अंदर काम करने की जो क्षमता थी वो घट गई है, या हम मार्केट से ऑब्सोलेट हो गए हैं, या काम करने के नए तरीके के बारे में मुझे ज्ञापन नहीं हो पा रहा, मुझे नॉलेज नहीं है, या हमारा कॉम्पिटिटर कुछ नए तरीके से तो काम नहीं कर रहा है, या क्या इकोनॉमी जो तेजी से तेजी से गिर रही है उसकी गिरने की वजह से मेरा व्यापार भी गिरता जा रहा है और आने वाले समय में ये समाप्त हो जाएगा। जब भी ऐसे प्रश्न, ऐसी शंकाएं, ऐसी दुविधाएं आपके मन में आए और ये प्रश्न आपको सताने लगे, तो आप सबसे पहले आपको ज़रूरत है अपने आप को रीडिफाइन करने की, सारी चीज़ों को सीखने की, समझने की और इम्प्लीमेंट करने की और मार्केट का रिसर्च करने की। तो आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं, how to rebuild your business. आप अपने business को रीबिल्ड कैसे करें, क्योंकि एक बहुत बेहतर सफलता तक आप अपने business को ऑलरेडी ले जा चुके थे और अब वो डाउनफॉल की ओर बढ़ता जा रहा है। तो how to rebuild your business अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको करना होगा rethink, redefine, redesign and regain. सबसे पहले आपको दोबारा से अपने business, अपनी इंडस्ट्री, अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विस के बारे में थिंकिंग करनी होगी, सोचना होगा और उसके बाद डिफाइन करना होगा कि क्या आपको उसी इंडस्ट्री में बने रहना है, अगर बने रहना है तो नई चीज़ों को क्या डिज़ाइन करना है ताकि आप रीगेन कर सकें। इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं रीथिंक। सबसे पहले आपको देखना है जिस प्रोडक्ट या सर्विस को लेकर आप मार्केट में काम कर रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि भविष्य में growth की संभावनाएं हो सकती हैं, तो आप देखिए उसका मार्केट साइज क्या है। मतलब आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विस या आपकी इंडस्ट्री का मार्केट साइज कितना है, मतलब पूरे मार्केट में कितना वॉल्यूम आपकी इंडस्ट्री जनरेट करती है। उसके बाद मार्केट का सीएजीआर क्या है। अभी ये दोनों बातें के एग्जाम्पल के साथ में मैं आपको बताऊंगा। और इंटरनेशनल प्रेजेंस कितनी है उस इंडस्ट्री में। फ्रेंड्स, आज देखो कि ज़्यादातर जो भी प्रोडक्ट इंडिया में बन रहे हैं वही सेम प्रोडक्ट फॉरेन कंट्रीज से इंपोर्ट भी हो रहे हैं, जिसकी वजह से इंपोर्टर्स भी बहुत बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर कर लेते हैं। और कई बार तो फॉरेन कंट्रीज के ब्रांड डायरेक्ट इंडिया में आकर काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो उनका मार्केट शेयर भी बढ़ जाता है और इंडियन मार्केट शेयर घट जाता है, जहां पर वो नॉर्मल मैन्युफैक्चरर अपना शेयर बना सकता था। उसके बाद उस इंडस्ट्री में कौन-कौन से बड़े प्लेयर्स हैं और उनका कितना मार्केट शेयर है, ये हमें सर्च करना चाहिए। तभी हमें डिसाइड करना चाहिए कि हमें उस इंडस्ट्री में बने रहना है या हमें इंडस्ट्री को चेंज करना है। आइए इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। हमारी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड। इसमें हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। इसका मतलब हम मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री में हैं। तो मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री का मार्केट साइज कितना है ये हमें पता होना चाहिए। हमारा जो मार्केट साइज है वो 2500 करोड़ रुपए का मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री का मार्केट साइज है। मतलब हर साल 2500 करोड़ का जो कंजम्पशन है वो मार्केट में हो जाता है। सारे प्लेयर्स मिला के, चाहे वो नेशनल हो इंटरनेशनल हो, पूरी इंडस्ट्री में 2500 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट लग जाता है। अब यहाँ पर हम सीजीआर की बात करें, सीएजीआर की, तो यहाँ पर 3.8% सीएजीआर है। और सीएजीआर का मतलब क्या है? Annual compound annual growth rate. हर साल ये इंडस्ट्री 3.8% से बढ़ जाती है, मतलब एग्जाम्पल के रूप में 4% से बढ़ जाती है। इसका मतलब अगर 2022 में ये इंडस्ट्री 2500 करोड़ की है तो 2023 में इंडस्ट्री 2600 करोड़ की हो जाएगी, 4% बढ़ जाएगी। और 2024 में इसका 4% और जुड़ जाएगा और ये इसी तरह से लगातार 4% जुड़ता रहेगा और सन 2030 तक का ये आंकड़ा है। इसका मतलब ये इंडस्ट्री तेजी से ग्रो करने वाली इंडस्ट्री है और यहाँ पर जो मार्केट का साइज है बहुत बड़ा है। दूसरा, इंटरनेशनल प्लेयर्स कितनी है, इंटरनेशनल प्रेजेंस कितनी है। आज मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री की बात करें तो इटालियन किचन, जर्मन किचन या कोरियन किचन या चाइनीज किचन और साथ में इंडियन किचन, 1 2 3 4 5, पांच कंट्री मेजरली इस इंडस्ट्री में इंडिया को डोमिनेट कर रही हैं। तो हमें यह भी देखना है कि इंटरनेशनल प्रेजेंस कितनी है। अगर पूरी इंडस्ट्री की बात करें तो 80% market share Indian modular kitchen का है और बाकी 20% में ये सारी कंट्रीज आती हैं। इसका मतलब यहाँ पर growth की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। 80% जो कंजम्पशन है वो इंडियन प्रोडक्ट्स का है। उसके बाद बिग प्लेयर्स की बात करें तो 6 से 7 बड़े प्लेयर्स हैं जो इस इंडस्ट्री में लीड कर रहे हैं, जिनमें से we are one of the big player in a market जो मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री में लीड कर रहे हैं। फाइन, क्योंकि बहुत कम ऐसे सेटअप्स हैं जहां पर फ्रेंचाइजी और डीलरशिप नेटवर्क, और हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड इस business को फ्रेंचाइजी, डीलरशिप और एक्सपोर्ट बेस पर काम कर रही है। अपने business को लेकर अगर ये चीज़ आप सर्च कर लेते हैं तो आपको अंदाजा हो जाता है कि आपको इसी इंडस्ट्री में बने रहना है या आपको इंडस्ट्री को चेंज करना है। दूसरा, रीडिफाइन करना है आपको। आपने सोच लिया कि ये इंडस्ट्री बेहतर है जिसमें मुझे बने रहना है, तो आप उसको रीडिफाइन करें। जैसे आप कंज्यूमर के लिए क्या वैल्यू एडिशन या क्या वैल्यू क्रिएशन कर रहे हैं। अगर आपका प्रोडक्ट कंज्यूमर की लाइफ में कोई वैल्यू एडिशन कर रहा है या वैल्यू क्रिएशन कर रहा है, मतलब उसको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट दे रहा है, एक तरह से सहयोग कर रहा है उसके जीवन में, तो कहीं ना कहीं आपका प्रोडक्ट कंज्यूमर के लिए एक ज़रूरी प्रोडक्ट है। और देखिए कि आपका कॉम्पिटिटर भी अगर सेम प्रोडक्ट बना रहा है तो आपका कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट को क्यों ले, ये डिफाइन करना आपको बहुत ज़रूरी है। और साथ साथ क्या आप एक बहुत बड़े मार्केट शेयर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। जैसे हमारी इंडस्ट्री कितनी है, 2500 करोड़ की, तो इसका मतलब 2500 करोड़ रुपए का जो वॉल्यूम है ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम सॉल्विंग है कि लोग जो कारपेंटर से किचन बनाते हैं, घर में ट्रेडिशनल तरीके से बनाते हैं या पत्थर का किचन बनाते हैं, तो वहाँ पर उनको एक प्रॉब्लम सॉल्विंग लग रही है कि हम मॉडुलर किचन अगर बना बनाया लेता है लेते हैं तो कोई टाइम कंजम्पशन नहीं है, आ, कोई एक्स्ट्रा प्रॉब्लम नहीं है कि उनको घर पे बैठ के काम कराना पड़ेगा। नेक्स्ट, निश कस्टमर। आपको ये भी देखना है कि आपका जो मार्केट शेयर है वो किस तरह के कंज्यूमर के लिए है। आप लो इनकम ग्रुप के लिए प्रोडक्ट बना रहे हैं, आप मिडिल इनकम ग्रुप के लिए प्रोडक्ट बना रहे हैं, या आप हाई इनकम ग्रुप के लिए प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो आपको देखना है आपका कस्टमर का निश है कहाँ पर, आप किस तरह के कंज्यूमर्स के लिए प्रोडक्ट बना रहे हैं और कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस में कौन सी ऐसी बात है जो आपके प्रोडक्ट को आपके कॉम्पिटिटर से डिफरेंट बनाती है। जैसे हमारी इंडस्ट्री में हम स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन बनाते हैं ना, तो जो मॉडुलर किचन इंडस्ट्री है उसका एक डिफरेंट सेगमेंट है स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन। और हम कॉम्पिटिटर से क्यों डिफरेंट है? क्योंकि हम पूरे इंडिया में फ्रेंचाइजी नेटवर्क के थ्रू और डीलरशिप नेटवर्क के थ्रू काम कर रहे हैं। जहां तक हमारा कॉम्पिटिटर नहीं पहुंच पा रहा वहां पर भी हम हैं, और हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो हमारा कॉम्पिटिटर एक्सपोर्ट नहीं कर रहा, इसलिए हमारे पास कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस हैं। मास प्रोडक्शन होने की वजह से वो हमारे प्राइस को बीट नहीं कर पा रहा है। तो ये वो एडवांटेजेस हैं जिसकी वजह से एक कस्टमर आपका प्रोडक्ट लेने के लिए तैयार होगा। मार्केटिंग स्ट्रेटेजी हमारी बिल्कुल डिफरेंट है। हमारा कोई भी कॉम्पिटिटर यूट्यूब पर इंफॉर्मेटिव वीडियोस नहीं बना रहा है, तो हम लोग इंफॉर्मेटिव वीडियोस के माध्यम से बहुत बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर कर रहे हैं। तो कुछ ऐसे तरीके क्या हैं जिनकी वजह से आप कॉम्पिटिटिव एडवांटेज ले रहे हैं, ये आपको डिफाइन करना जरूरी है। नेक्स्ट, रीडिजाइन। आपने अच्छे से सोच लिया, आपने अच्छे से डिफाइन कर लिया, अब जरूरत है आपको अपने आप प्रोडक्ट और अपनी सर्विसेज को रीडिजाइन करने की। आप देखिए आपके प्रोडक्ट या सर्विस में कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो आपके कॉम्पिटिटर से डिफरेंट हैं, या आप अपने प्रोडक्ट में कौन से ऐसे नए फीचर्स ला सकते हैं जो आपके कॉम्पिटिटर से अलग होंगे या कंज्यूमर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होंगे। अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो समझ लीजिए आपने अपने प्रोडक्ट को रीडिजाइन किया और रीडिजाइंड प्रोडक्ट को राइट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के जरिए जब आप नए कंज्यूमर्स तक पहुंचाएंगे तो बहुत बड़ा कंज्यूमर बैंक जो आपसे पहले प्रोडक्ट नहीं खरीद रहा था वो भी आपके पास आ जाएगा। अब मार्केटिंग स्ट्रेटेजी का मतलब क्या है? अगर आप ट्रेडिशनल तरीके से मार्केटिंग कर रहे हैं तो आपको जरूरत है मॉडर्न मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को अपनाने की, जैसे डिजिटल प्रमोशन, जैसे गूगल एडवर्ड, जैसे Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, social media presence. इसके अलावा अपने प्रोडक्ट को ई मार्केट प्लेसेस पर अपलोड करना, जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, ईबे। इसके अलावा बहुत सारे मार्केट प्लेयर जो बहुत सारी सर्विसेज आपको देते हैं जहां पर आप नए लीड जनरेट कर सकते हैं। India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba, Sulekha, ये वो पोर्टल्स हैं जो आपके प्रोडक्ट को ठीक तरीके से मार्केट करते हैं और आपके प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन कंज्यूमर तक पहुंचाते हैं। मार्केट प्लेस, आपको ये भी देखना है कि जिस मार्केट प्लेस पर आप प्रोडक्ट बेच रहे हैं क्या वहां पर आपके प्रोडक्ट के राइट कस्टमर हैं। अगर राइट कस्टमर नहीं है तो you have to change your market place. आइए इस बात को मैं एक एग्जांपल के रूप में आपको बताता हूं। मान लीजिए आप एक ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए वैल्यूएबल है। मान लीजिए आप स्टेशनरी प्रोडक्ट बनाते हैं और आपका जो आउटलेट है वो ऐसी जगह है जहां सीनियर सिटीजन ज़्यादा रहते हैं या जहां पर डिफेंस एरिया बना हुआ है पूरा, तो ऐसी जगह पर आपका जो डिमांड है वो बहुत कम होने वाला है। तो आपको आपका आपका मार्केट प्लेस चेंज करना है, आपको ऐसी जगह पर पहुंचना है जहां नंबर ऑफ कस्टमर्स आपको ज़्यादा मिले, जैसे schools, colleges, universities, coaching institutes के आसपास का एरिया या रेजिडेंशियल एरिया जहां पर ज़्यादा स्टूडेंट्स रहते हैं। जब आप ऐसा मार्केट प्लेस चूज करते हैं तो समझ लीजिए आप राइट कस्टमर तक पहुंच रहे हैं। ये भी देखा गया है कि मार्केट प्लेस का मतलब केवल जगह से नहीं है, आप किस प्लेटफॉर्म के जरिए अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं। अगर मान लीजिए आपका कंज्यूमर ऑनलाइन शॉपिंग करता है तो आप ऑनलाइन शॉपिंग पर नहीं है, तो आपको ऑनलाइन शॉपिंग पर जाना भी जरूरी है। जैसे खुद का e commerce platform Amazon, Flipkart के जरिए अपने प्रोडक्ट को शिपमेंट के थ्रू वहां तक भेजना, और उसके बाद फॉलोअप स्ट्रेटेजी। आप जो मार्केटिंग से बेहतर लीड जनरेट कर रहे हैं वो लीड जब तक ठीक तरीके से फॉलो नहीं होगी तब तक आपका सेल्स कन्वर्जन नहीं आएगा। अगर आप ट्रेडिशनल तरीके से फॉलोअप स्ट्रेटेजी अपना रहे हैं तो अपनी पूरी टीम को ट्रेंड करें कि आपकी right pitch related to the sales क्या होने वाली है और अपने कंज्यूमर को कैसे फॉलो करना है। अगर आप ठीक तरीके से कंज्यूमर को फॉलो करेंगे तो हॉट लीड, वार्म लीड और कोल्ड लीड के डिफरेंस को आप समझ पाएंगे और जो आपकी हॉट लीड है उनका कन्वर्जन रेशियो बेहतर हो पाएगा। जो आपकी वार्म लीड है उसको आप कन्वर्ट कर पाएंगे टूवर्ड्स हॉट लीड, और जो आपकी कोल्ड लीड है उसके लिए आप ठीक तरीके से प्लानिंग कर पाएंगे। और जरूरत है आपको अपनी सेल्स पिच को रीडिजाइन करने की। आप किस तरह से सेल्स की पिच करते हैं, क्या कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू को समझकर उसकी जरूरत के हिसाब से प्रोडक्ट ऑफर करते हैं, या आपके पास यूनिवर्सल प्रोडक्ट है वही आप ऑफर किए जा रहे हैं, तो आप सेल्स पिच को रीडिजाइन करेंगे। जब आप इन सभी चीजों को रीडिजाइन करते हैं तो आप आसानी से रीगेन कर सकते हैं। और रीगेन में सबसे पहली चीज है नए कस्टमर आपके पास आ जाते हैं और नए कस्टमर को रिटेन करना यह आपकी कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। अपने कस्टमर को लॉयल कस्टमर बनाना यह आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और वो कब बनते हैं? जब वो रेगुलर अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पाते रहते हैं, नए प्रोडक्ट्स आप लॉन्च करते रहते हैं और नए प्रोडक्ट्स के साथ साथ कस्टमर को लॉयल्टी बोनस या रेफरल बेनिफिट भी देते हैं। तो ये एक पॉइंट आपके बहुत काम का होने वाला है। अगर आप रीथिंक करते हैं, रीडिफाइन करते हैं, रीडिजाइन करते हैं तो रीगेन आपके लिए जरूर होगा। न्यू मार्केट शेयर आपको मिल जाएगा, क्योंकि जिस मार्केट प्लेस पर आप काम नहीं कर रहे थे वहां भी आप पहुंच जाएंगे तो नया मार्केट शेयर आपके सामने होगा। अगर आप इंटरनेशनल ट्रेड नहीं कर रहे थे और आपने एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया तो एक नया मार्केट प्लेस आपको मिल गया। उसके अलावा business की growth होगी। जैसे जैसे business में सेल्स का वॉल्यूम बढ़ता जाएगा वैसे business growth की ओर आगे बढ़ता जाएगा। फ्रेंड्स, किसी भी business की जो growth होती है ना वो केवल और केवल एक ही चीज पर टिकी है और वो है सेल्स। अपने सेल्स के वॉल्यूम को कैसे बढ़ाएं, कंज्यूमर को ठीक तरीके से फॉलो अप कैसे करें, या राइट कस्टमर कैसे ढूंढें, राइट मार्केटिंग कैसे करें, इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी इस चैनल पर दिए हुए, उन वीडियोस को आप जरूर देखें, नोट्स बनाएं, अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करें। उसके बाद भी अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, हम आने वाले वीडियोस में उनका जवाब देने के लिए तैयार हैं, या आप हमारी टीम को कंटैक्ट भी कर सकते हैं। और जब आपके business में सही तरीके से growth स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट होगी तभी आप business को एक्सपेंशन की ओर ले जा पाएंगे, तभी आप इन्वेस्टर्स को इन्वाइट कर पाएंगे, तभी आप फ्रेंचाइजी बना पाएंगे, डीलरशिप नेटवर्क बना पाएंगे, डिस्ट्रीब्यूटरशिप नेटवर्क या एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर पाएंगे। फ्रेंड्स, जरूरी है business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना, और वो तभी संभव है जब business में सही तरीके से growth होना शुरू हो जाएगी।
इसके अलावा business से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।